किसانों के हित में सोंबार को जिले के महराजपुर बिधायक नीरद दीक्षित ने किसानों एवं अपने कारे करताओं के साथ सudक पर उतर कर पृदरसन किया साथ ही यहां पर राज्य सरकार का विरोध भी किया गया कॉंग्रिस विधायक नीरत दिक्षिद द्वारा यह परदर्सन तैसील कारियाल महराजपुर में किया गया जिसमें खात की समस्या बिजली कटोती ट्रांसपार्मर खराब होना जैसी तमाम समस्याओं को लेकर विधायक नीरत दिक्षिद द्वारा यह परदर्सन किया गया है बिधायग नीरत दिक्षित ने जानकाली देते हैं कि करीब ऐसे गाओं हैं जहां पर बेलकुल भी विजली नहीं हैं बहाँ पर अगर अगर आती सिग्र विजली नहीं पहुचाई जाती है और कोई टेमपжеरी विवस्ता नहीं की जाती है तो यहां पर यह परदर सन लगातार जारी रहेगा तासी यहाँ पे विधायक नीरदीशित ने वेयाई भी कहा है कि फिलहाल अधिकारियों दोरा आसवासन मिला है कि जल्दी इसमें निराकरन कल दिया जाएगा मगर विधायक का कहना है कि अगर निराकरन सिग्र नहीं होता है तो चार दिसंबर को नोगाओं में बिसाल पर्दसन किया जाएगा चतरपूर हलचल के लिए प्रिंस भर्भूजा की रिपोर्ट आज किस सम्द्वेदर पर क्या पन दिया गया है विद्वाग की समस्याओं को लेकर आप देख रहे हैं कि हमारा किसान एक तरफ खास से परिशान है दूशी तरफ विद्व से परिशान है हर गाओं में बिर्दुत की कटोती बराबर चल रही है ट्रांसफार्मर खराब पड़े हुए हैं लाईने खराब डली हुई है इसके बाद भी अवेद बसूली की जा रही है खास ही हमारा में से ट्रस्त परिशान है उनकी समस्याओं के हल की लिए यहां आएं उनकी समस्याओं का हल daughter अधिकारिओं का इस संबंद में कहनाा अभी आए थे आखारिओं का आज साम साम कर कुछ तीन दिन के अंदर पूरे दानसवाद छेतकी समस्था का हल नकालेंगे, करेंगे, अगर नहीं करते हैं, तो चार तारिकों नोगाओं तैसिल के सामने वू घरताल पर बाठ जाएंगे, जब तक छेतकी समस्था नहीं चुदा रहा है, यह अभी तक हरताल अभी यहाँ पर कब यह जारी रहेगा, जब तक समस्या का समाधानी होता है, संगर्स है, संगर्स करते रहेंगे, चेतकी समस्या